आप देख रहे हैं City India News चैनल, हक की आवाज।
लिंचिंग करने वाले ये हिंदुत्व के खिलाफ जा रहे हैं। लिंचिंग करने वाले ये हिंदुत्व के खिलाफ जा रहे हैं, वो आतताई है। कानून के जरिए उनका निपटारा होना चाहिए, क्योंकि ऐसे केसेस बनाए भी जाते हैं तो बोल नहीं सकते आजकल कहाँ सही है कहाँ गलत है। लेकिन कानून को अपना काम करना चाहिए, तहकीकात करनी चाहिए ठीक से, बिना पार्शियलिटी किए सबका न्याय करना चाहिए और दोषी को सजा होनी चाहिए। हमको उसमें कोई गम नहीं। सर, मैं, मैं कहता हूं सार्वजनिक भाषणों में मैंने कहा स्वयं, ये अगर हम करने लगेंगे तो बहुत अच्छी बात होगी। एक बात बिल्कुल सही है आपकी कि आज अगर संघ के नाते हम कोई बात कहते हैं, अब ये बात मैं कह रहा हूं, तो इसकी हिंदू समाज में तो बहुत बड़ी चर्चा होगी। बहुत बड़ा वर्ग है जो इसका समर्थन करेगा, हमको कहेगा कि आपने बहुत अच्छा किया, ये पहल की। ऐसा भी वर्ग है जो खराब नहीं है, अच्छे इंसान है, लेकिन वो कहेंगे कि बस आप भी भोले बन गए अब, ये जरूर कहेगा, क्योंकि ठोकरे लगी है। वो कहेंगे कि अरे ऐसा कभी हुआ था क्या, ये ऐसे ऐसा मामला नहीं है, ये आप लोग नहीं समझते, ऐसे भी होंगे, चलेगा, ये शास्त्रार्थ चलेगा। लेकिन एक बात है कि हिंदू समाज की भावना संघ बोलता है। आज स्थिति है, क्योंकि नीचे तक हमारे स्वयंसेवक है, समाज क्या सोचता है क्या नहीं हमारे पास आता है, हम उसके अनुसार बताते हैं, उसके अनुसार मैं बता रहा हूं। हिंदू समाज अपने परंपरा, प्रकृति, बुद्धि, मन के अनुसार चाहता तो है, लेकिन करने की हिम्मत उसकी इसलिए नहीं होती कि ये सब बीच में है। उसकी हिम्मत बढ़ाने के लिए उसका आत्मविश्वास, उसका आत्म सामर्थ्य बढ़ाने का काम संघ कर रहा है। संघ हिंदू संगठन करता है, इसका मतलब बाकी लोगों को पीटने के लिए नहीं है वो।
जो लोग लिंचिंग कर रहे हैं वो आ, क्या हिंदू नहीं है कहा, क्या कहा उन्होंने, सब कुछ कहा उन्होंने। और ये भी कहा कि किसी को मुसलमानों को निकालने का इख्तियार नहीं है। हम ये उनसे पूछना चाह रहे हैं कि क्या mohan bhagwat जी इस बात को मान चुके हैं कि मेजॉरिटी कम्युनिटी में rss और हिंदुत्व की आइडियोलॉजी की वजह से रेडिकलाइजेशन हो चुका है, क्योंकि वो लिंचिंग के बारे में कह रहे हैं। तो हमारा मानना यह है कि rss अगर मानती है कि मुसलमानों का लिंचिंग हो रहा है तो क्यों हो रहा है, करने वालों का क्या ताल्लुक हिंदुत्व की आइडियोलॉजी से है या नहीं है।
और अगर हो रहा है तो क्या उनका रेडिकलाइजेशन अगर हुआ है तो उसका जिम्मेदार क्या rss और हिंदुत्व की आइडियोलॉजी नहीं है? और अगर ये है तो क्या rss उन लोगों का ओपनली कंडेमनेशन करेगा जिन्होंने पीलू खान को मारा, रकबर को मारा, अलीमुद्दीन को मारा और आ, आपके अखलाक को मारा, आसिफ को मारते हैं और महापंचायत करके बीजेपी का स्पोक्स पर्सन कहता है कि क्या हम इनको मर्डर भी नहीं कर सकते? तो क्या इन तमाम लोगों को mohan bhagwat, जनाब mohan bhagwat, rss इनको डिसोन करेगी? और क्या वो सरकार पर दबाव डालेगी कि लिंचिंग के खिलाफ एक कानून बनाया जाए? और क्या ये बात सच नहीं है कि कल ही दिल्ली से नोएडा में काजी अहमद को क्यों मारा गया? ये सब हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि rss अगर लिंचिंग को मानती है तो लिंचिंग का जिम्मेदार कौन है? क्या rss इस बात को मानने को अभी भी तैयार नहीं है कि उनकी आइड हिंदुत्व की आइडियोलॉजी की वजह से मेजॉरिटी कम्युनिटी में ये जो लोग कर रहे हैं वो रेडिकलाइज हो चुके हैं? मैं इन तमाम चीजों को mohan bhagwat की सिर्फ लिप सर्विस मानता हूं, इसलिए कि वेस्टर्न कंट्रीज में, खास तौर से यूएसए में, और यूएसए में जो ह्यूमन, यूएन, ह्यूमन राइट्स का जो स्टेट डिपार्टमेंट की रिपोर्ट है, कंट्रीज ऑफ कंसर्न में हमारे देश का नाम आ चुका है, तो ये सब उनके लिए किया जा रहा है। अगर वो वाकई में रियलिस्ट हैं, वो वाकई में इसको बीमारी समझते हैं लिंचिंग को, वो वाकई में ये समझते हैं कि मेजॉरिटी कम्युनिटी में एक सेक्शन रेडिकलाइज हो चुका है, तो फिर उनको डिसोन करना पड़ेगा। एक्स मिनिस्टर अखलाक के मारने वालों की लाश पर तिरंगा लहराते हैं, तिरंगा बिछाते हैं। एक्स यूनियन मिनिस्टर अलीमुद्दीन को कन्विक्टेड लोगों का उनका फूल का माला उनके गले में पहनाते हैं। राजस्थान में रकबर को जब जो लोगों ने मारा उनको कोर्ट को लाया गया तो ट्रायल कोर्ट के ऊपर खड़े होकर भगवा लगा दिए। कौन सी दुनिया में mohan bhagwat हैं? वो क्यों आंखों में धूल झोंक रहे हैं देश की जनता की?
लेकिन सर ये बयान तो अच्छा है ना कि सारे हिंदुस्तानियों का डीएनए एक ही है, सारे सारे भारतीयों एक तरह से एकता, एकता बनाने वाला बयान हुआ।
क्या, क्या, क्या अच्छा है, क्या अच्छा है उसमें? आप देखिए, ये एक, एक, ए, एकता बना रहे हैं आप। आप कब से एकता बना रहे हैं? आप तो नब्बे साल से आप ही का तो ये सब, चाहे वो, अ, गोलवालकर का बंच ऑफ थॉट्स हो या वी और नेशनहुड हो या फिर दीनदयाल उपाध्याय की किताब हो, इन तमाम, या फिर आप सावरकर की हिंदुत्व की किताब हो, यही तो इन्हीं के नक्शे कदम पर आप चल रहे हैं। और इन किताबों में क्या ये एकता की बात की गई? क्या इन किताबों में यूनिटी एंड डाइवर्सिटी की बात की गई?
एकता की बात भारत का संविधान करता है, हिंदुत्व नहीं करता है। भारत का संविधान में इंक्लूसिवनेस है, हिंदुत्व एक एक्सक्लूसिव आइडियोलॉजी है जो mohan bhagwat और rss पिछले नब्बे साल से उस पर अमल कर रही है। कहां एकता होगी? गवर्नमेंट ऑफ मोदी की सरकार है और इन तमाम लोग महापंचायत कल भी करते हैं, गाली देते हैं मुसलमानों को कि इनका मर्डर कर दो, इनको मार दिया जाएगा, और पुलिस एक एक्शन नहीं लेती उनके ऊपर। काजिम को मारा गया, पुलिस एक्शन नहीं लेती उनके ऊपर। जुनैद को भरी ट्रेन में मारा गया, देख लीजिए कौन सा क्रिमिनल केस चल रहा है। यह सिर्फ लिप सर्विस है, देश की जनता की आंखों में धूल झोंकी जा रही है। और सबसे बड़ा काम यह कि वेस्टर्न कंट्रीज में, खास तौर से यूएसए में, वहां पर यह पैगाम दिया जा रहा है, क्योंकि बैड पब्लिसिटी, पब्लिसिटी मिल रही है और सही, सही, वो बैड नहीं बल्कि जेन्युइन पब्लिसिटी सही, सही हो रहा है वो, तो इसीलिए ये तमाम बातें की जा रही हैं। इस ये जमीन पर इसका कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं होगा। अगर डिसोन करेंगे, इस बात को मानेंगे कि हां रेडिकलाइजेशन हुआ है, और कैसे उनको डिरेडिकलाइज करेंगे, ये इनको सोचना पड़ेगा।
सर एक दूसरा सवाल, योगी आदित्यनाथ ने आपको चैलेंज किया है यूपी के चुनाव के मद्देनजर, क्या कहना है आपका?
हाँ, बिल्कुल, हम, हम तो, मैं चार, मेरी तीन महीने की पुरानी स्पीच है उतरौला में, AIMIM पार्टी पूरी कोशिश करेगी कि आइंदा विधानसभा के चुनाव में योगी आदित्यनाथ और बीजेपी की सरकार को शिकस्त दी जाए। ये तो हमारा शुरू से स्टैंड रहा है और हम, आ, भागीदारी संकल्प मोर्चा का हिस्सा हैं, जिसके ओम प्रकाश रा-, राजभर उसके कन्वीनर है। हमारी पूरी कोशिश होगी, यकीनन कोशिश होगी, क्यों ना हो। डेमोक्रेसी में हमको ये पूरा इख्तियार हासिल है, क्योंकि योगी सरकार कोविड के दौरान गंगा के ऊपर नदी के किनारे लाशों के अंबार पड़े हुए थे, तो उसका तो बोलना पड़ेगा।